मस्जिद तो बनादी शब्भर में एमा की हरारत वालों ने मस्जिद तो बनादी शब्भर में एमा की हरारत वालों ने मन अपना पुराना पापी है बरसों में नमाजी बनना सका क्या खूब अमीरे फैसल को सनोसी ने पेगाम दिया तू नामो नस्ब का हिजाजी है पर दिल का हिजाजी बनना सका तर आँखें तो हो जाती हैं पर क्या लज़त इस रोने में जब खूने जिगर की आमेजिस से अश्के पैजी बनना सका एक बाल बड़ा अब्देशक है मन बातों में मोलेता है कुफतार का ये गाजी तो बना किरदार का गाजी नम बनना सका जी नाजरीन हमारा टॉपिक तबलीग से किरदार जो है करदार से जो दबलीग है वो इस वकार जारी है आप भी इसमें कॉल करके जो है शरकत कर सकते हैं हमेशा की तरह हम आपकी जो राय होती है इसको बहुत ज़्यादा है मारे लिए इंपॉर्टन्ट होती है और फिर मिलकर सबकी राय जो है वो एक आवाज बंती है और आवाज जो है वो बहुत दूर तक जाती है तो आप हमें कॉल कीजिए आप भी अपनी राय का इसहार कर सकते हैं तो हम अपनी बात को जाई रखेंगे वक्फे से पहले अली भाई और मैं जिस बात पर कि यह आएमा की जिन्दगियों के वाकिया जो आपने बैयान की है इस तरह के बहुत सारे वाकियात मैं भी बैयान करती नहीं हूं सब्सक्राइब करते हैं यह घर के भी अंदर यूद होती है इस तो भी तबलीग करनी होती है देखें के आज कल अली मुस्विभाई साथ तबलीग बहुत आसान हो गई है रीसेंटली अभी हमें हमें हाफते में एक दफा अपनी मसाज़िश को ओपन करने की वी जासे है कि वो दूसी क्मिनूटी आ है और इतनी आसान हो गई है यकीन जानी है कि यह लोग आपकी बात सुनते हैं लेकिन तब मसला यह है कि यूद की प्राबलम क्या है और आपने तबलीग किसरे कर ली है यह नहीं कि मस्जिश में हम बैठे हुए हैं चाई पी रहे हैं आगे हैं हमसे गुस्त गो रही है कहां से शुरू करें बही सिंपल सी बात है कि देखें कि एनेक्षेस के उपर कितना बर्डन है शराब पीने से कितने सिगरेट और सिगरेट नोशी से और शराब पीने से हमारे एनेक्षेस के उपर कितना बर्डन आ गया है यहां से शुरू कर दें इसके बात बता दें किस तरह और उसके रसूल ने किस तरह इसमें बताया कि इसमें नुक्सान ज्यादा है और फाइदे कम है आपकी बात कन्वे हो गई और वो दिस्क करी जूट बोलने के कितने नुक्सानत हैं देखो हमारा प्राइम मिनिस्टर था टोनी बलेज उसने जूट बोला और कितने लाखो इवादे बनादे कि देखो कि हमारे अल्ला और उसके रसूल ने अज़िस्ट बोला देखा आपने टोनी बलेज का जूट बोलने से कितने नुक्सानत हुए हैं कि इन्सानी तबाही और वरबादी के दारे तक पहुंच गई है को जो सिल्सला अभी चलता जा रहा है रुक नहीं रहा यानि के आज मैं नहीं समझता हमारे मैं आपके कल ही रात को तार्क जमीर साथ थे उन्होंने आदा घ्हांटा लगा दिया मिम्ब्र रसूल अब बैठे होते हैं वो तबली करने के लिए उन्होंने यूनिवर्स्टी से पढ़े लिखे तो एक तोताने का आदमी पड़ा लिखा थे उन्होंने जोर लगा दिया पबलो को बताने के लिए ये जल्दले क्यों आते हैं मजाल है मेरी बेहन के ये तार्क जमीर साथ ने ये कहा हो कि रब ताला ने इस जमीन का स्ट्रक्चर इसलिए बनाया है ये प्लेटे हैं ये स्ट्रक्चर ये चलता एड्युकेट नहीं किया यानी कि वो उनको भी निपता के तबली इस दा करनी है तो अब ये जब बच्चे भी हैं बच्चों को QIन जाना हीए बताने से पहले मैं बोलता हूँ कि आप ऐसा करें कि इंडिनेट पे जाएं और वहां पे गूगल करें कि शूगर के क्या नुक्सानत हैं ज्यादा सोने से टी-वी देखने से अगर एक्सेसाइज नहीं करेंगे जब वो देखते हैं कि हाँ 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 डक्टर ये कह रहे थे हम कहते हैं कि देखो यही बात हमारे अल्लार और उसके रिसूलने का है कि आपने से खिया रखो शुगर ज्यादा मत खाव आपके दान खराब हो जेंगे यह बच्चे सुनते हैं बते यह नहीं कि तरीके कार जो है उसको अपनाना पड़ेगा दूसरी बात ही है कि अगर न्यू जेनरेशन जो है अगर इसको बिल्ट अप करना है सुसाइटी को आगे चलना है तो इसके लिए स्पोर्ट के जो है इंतिजामत करने पड़ेंगे थीक है आपस में मजज Way एक्तलाफात है है थीक है खकूमतों के आपस में एक्तलाफात है है यूद का इसके अंदर क्या नुकसान है यह देखे न मैंने पहले भी आपसे मैंचिन किया था कि यह मेरी बहन यह फर्स वर्ड वार में सेकंड वर्ड वार में इन्हों ने आपने आपको बहुत मारा है लेकिन आज क्या है कि इन्हों ने स्पोर्स को बंगनी किया education के जो सालीम अद्दादारे थे उनको नहीं बंग किया वो आपसमें exchange करते हैं यानि के एरान के स्टूडेंट्स हैं वो साइंस में आगे हैं अगर पूरी मुस्लिम उम्मत के 54 कंट्री का देखा जाए उसमें मैं देख रहा हूँ के साइंस में ये स्टूड्स आगे हैं अब इस यूद को यूज करना चाहिए मलेशिया बलाए अपना पाकिसान बलाए मु आप मैं च्छोटी सी मिसाल देता हूँ जो एक छका मारा था जवेज मिया दाजने शार्जा में इंडिया के खलाफ हमें चार रंग चाहिए थे और जवेज मिया दाजने छका मार दिया था अगर आपके हाथ में बैठ है यही सैच्टूएशन है और जितने भी हमारे लोग है उन्होंने अपने उंगलियां जो ना दांतों में ली हुई है कि मुस्वी भाई के हाथ में बैठ है हमें चार रंग चाहिए और मुस्वी भाई जो ना इसका होगा टैंचन में है इधर में क्या होगा बॉलिंग को राने वाला जो है वो क्या है वो है वाबी जब आप उ यूद्ग की रिकुार्मेंट है आज के दौर की, अगर यूद्ग को हम इसका स्पोर्ट के अंदर फुटबाल के अंदर क्रिक्ट के अंदर, स्विमिंग के अंदर कोई भी जो भी स्पोर्ट है, उसके अंदर उसको fight नहीं कराएंगे, अगर यही करेंगे के नफरत दिलाएं चूल है, और दोर आ चुका है, आपका भी काम है, मेरी बेहन का का काम है, यह सबने कर चाहिए, ना के वो नमभी दाड़ी में बारे रखें, और यह जमसिलमा थे होना पड़े जबाज किंद्य में पर अगर को शामिल करेंगे एक और को शामिल करेंगे हलो असलामिलेकुम यह वाले असलाम शार भाय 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 हुच्छ रखाभ था खाभ था और कौन तबलिग बनती चरदात है حضور مبیع کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ने अपनी हयातِ طیبा में 40 साल तबलीग से की है अपने करदार से 23 बरस तबलीग जो है वो पुरान के हुकम से है अगर जे आपके कल्ब अन्वर पे पुरान उत्रा सा लेकिन आपने जो 40 साल अपना जाती करदार दखाया जब मक्का के काफर ये अड्मिट करने लगे कि आप सादक हैं आप आमीन हैं और कुफार आपके पास अमानते रहते थे जब जाकर हालात साथगार हुए और आपने तबलीग का काम शुरू किया इसमें करदार का बहुत काम है कुरान का हुकम भी है लवा तकूलून माला तफ़लूम जो काम करते नहीं है उसका कहते कि हम होते तो यू करते हैं हम ऐसा करते तुमारे लगे आप देखिए बच्चों के सामने या आप माद अल्ला आप बे नमाजी कर रहे हो तो बच्चे उसे क्या सब्सक्राइब पाफंदी से नमाज बढ़ेंगे नहीं आप माद अल्ला अगर आप में कोई दरोगोई की कवायत है तो बच्चे उसे क्या सिखेंगे वो सच बोलें के नहीं इसी तरह आल्ला ताला ने जबान की तासीर दी होती है जो लोग बाअमल होते हैं उनके कहने में और बाअमल बेअमल लोगों के कहने में बाअमल लोगों के कहने में बाअमल से मरात तो हुई ना बरा काम करने वाले बाअमल कहने वाला और बेअमल कहने वाला आप पैचान सकते हैं उसके अफ़ाल से और की हरकात सिकनात से उसके जेस्टर से उसकी उठने बैसने से कोई चीज मतरश्य है जो आप समझे लें कि उसमें असर नहीं होता जो बात दिल से कही हिगी होती है, जो साफ गोई से कही होती है, जो हकिके पर मखनी होती है, उस के कैने का आंधास बेशक साधा ही हो, असर भजीर होती है, दूसरी असर भजीर नहीं होती preferred है। करें तो उसको बोस पर नाकर्माद कर दिन dol cuma देना अगर शच मैं वो तStarotta हो अगर उसमें वो नकषम है उसमें कोबायत खुपायत है उसमें वो कबी एप जो तो उसको फॉर पर ना कर् trad a । आदे रहने हैं आदार वगत की फाफ़दी पर भे हादा इसे आप देखते हैं कि ब्राए नाम अमुमन दोर पर कह देते हैं कि जाया ना करो फूट को जाया ना करो उक्रार करो वक्त करो लेकर बस इसी लिए उसमें अचर नहीं होता है कि जो लोग करते हैं उस परामल और कहते हैं कि दोने से जोर्मों के प्रें से होते हैं जो काबले कबूर होते हैं Dr. बичес Senhor में र मैंने 3 होती, मैंने इसमेरा, मैंजमा MA is my थी, 73 में, Lज तो उसमे Carrie झैने से होति मैं पराम झाफ्Ö इसमेरां भी से होते हैं पहरे यह के पहले वो खुद आमल करें और उसके बहाद कियें यही सुनन्द ए- रसूल 00 है यही कुरान का हुकम है और अल्ला ताला पसुन नहीं करता है मना आफकत को पसुन नहीं करता है इस काम खुद तो ना हो, लियुकर मैं बेजाएर के मुखतर भी गुफतर होती है बहुत पुरसर होती है मेंकुल हम ये देखें हम उसी बात को मजीद और आगे बढ़ाएंगे जहां पर हमने बात को रोकी थी कि मुबलगीन की जिम्मेदारियां जो हैं वो सिमा है और फिर हम एक जगा और देखते हैं कि बहसियत अगर हम मुखमद आले मुखमद के मानने वाले दावा करते हैं तो देखें हमारे अलावा ये कोई दावा नहीं कर रहा कि उनके पेशवा और रहनुमा मासूम है कोई दावा नहीं कर रहा कोई फिर्गा दावा नहीं कर रहा कि उनके पेशवा जिनको वो फॉलो करते हैं वो एनल खता हैं उनसे खता नहीं हो सकती कोई दावा नहीं करता सिवाए असना शरी शिया असना शरीयों के कि उनके तमाम पेशवा हम दावा करते हैं कि वो मासू में एनलखता है उसके खता सरज़त नहीं हो सकती मासू में नल्ला है तो हम जब हम ये दावा करते हैं तो हमारी जिम्मेदारी बहुत बढ़ जाती है और हमारी छोटी सी छोटी गलती भी एक अजीम गलती शुमार होनी चाहिए अगर हम अपनी जात पे रखके अपनी उपर रखके इसको देखें तो हम दावा कर रहे हैं मासूम पेशवा की पेशवाई का और उनके मकतब के साथ जुड़े होने का तो हमारी जिम्मेदारी हमारा तहमल और होना चाहिए अगर कोई हमें काफिर कह रहा है तो हमें जेब नहीं देता है हम प्लेट्टिस को काफिर कहें क्योंकि हमारी जिम्मेदारियां मुक्तलिफ हो चुकी हैं हम वैसे नहीं हैं हमें अपनी जिम्मेदारियों का आहसास करना चाहिए अपने करदार के अंदर वो जाजवियत वो कशिश पैदा करनी चाहिए कि दूसरी जो मजाहिब के लोग हैं वो उस अपने अंदर की कमी को भापते वे मुहमद आले मुहमद के मक्तब के तरफ आए जिसे मैंने अभी प्रोग्राम के शुरूर में कहा कि अगर आप एक जगापर रहते हैं जहां पर नोन-Muslim जादा हैं आप इसलाम के सफिर बन जाएं बलकर वहां से तो आहसान है बना वहां इसलाम के सफिर बन जाएं आप वहां पर खामोश तबलीग करें खामोच तबलीज या निया अपने किरदार के साथ कि नोटिस करने पर मजबूर हो जाएं नोन-मसलिम कि ये कौन ऐसी किस मजब को मानने वाले ऐसे कौन सी शक्सियत को मानने वाला फर्द है जिसकी तकदर खुबसुरत आमाल है और इसकी इसकी खुबसुरत जो है वो इसकी behaviors or manners जिसको आप कहते हैं तो यही चीज़ है अगर आप मुसल्मान माशरे में रहते हैं मुक्तरिफ लोग फिर्खों में बढ़ चुके हैं आप असल मंबे को जानते हैं असल resources को जानते हैं कहां से इल्म के गोशे फूट रहें तो आप अपने किर्दार के जरीए अपनी जुबान के जरीए अपनी खामोश तवलीग के जरीए अपने चाल ढाल के जरीए अपने तमाम आज़ा वजवारे के जरीए से खुदा की रह में तवलीग कर सकते हैं एक ऐसी तवलीग जो अट्रेक्ट करके लाएगी और आप उस सोर्स का पता दे देंगे यह सब कुछ मैंने मुहमद आले मुहमद से हासिल किया आप इनके बारे में पढ़िए यह बुनियादी कुत्ब से हमारी आपको राज अफशा हो जाएंगे आपके ओपर जो तजलियात है नूर की अगर अब आशाओर होंगे तो समझ जाएंगे आपके ओपर वो मुनकशिफ हो जाएंगी हम यहां से लेते हैं हमारा मक्तब यह है तो इन चीज़ों को लेगा जब हम जाएंगे जब हम भी उन जैसे ही हो जाएंगे तो फिर हमारा क्या दावा कि हम मासूम को मानने वाले हैं नहीं हमें जो है वो बिल्कुल मुक्तरिफ जहत के साथ काम करना है आप अमिरल मौमिन हजद अली अबिताली अल्यासिलाम की पूरी हयात तयबा देखें आप देखें कि किन किन मौकों पर इसलाम की नाओ को बचाते में लाए और आज ये मक्तब आपके पास मौझूद है पूरी जिन्दगी पच्चेस साल किस तरह से आपने जो है वो किनारा कश होके और बहतरीन गवलिक करते रहे जम्हें कुरान करते रहे वस्यत करके गहे कि कुरान के मामले में सुस्ती ना करना कुरान से तमस्तु के अक्तियार करना कहीं गहीं गयर तुम पर सबकत ना ले जाए कुरान वो मंबा वो सोर्स है कि अगर इनसान कमस कम भी उसकी चालीस आयात रोस पढ़े तो वो उसके किर्दार से नजर आना शुरू हो जाएगा जैसे मौलाना मौहमद रिज्वी साहब जिनकों हमने उसे लिए पर्च लिया था वाली खुबसूरत बात उन्होंने कही कि ये मतलब कुरान के अंदर तमाम चीजों का इल्म है अंदर तमाम चीजें हैं हम सिर्फ ये कहते रहें कि इसमें तमाम जो है वो खुश्कुतर का जिगर है मगर हम उसको अपने उपर प्रैटिकल ना करें अपलाई ना करें और इसको सिर्फ मुर्दों के पढ़ने के लिए लग दें या दुलहन को शादी में जहस के मैं उसको कुरान नीचे से निकालने के लिए चोड़ दें और उसके बाद दुलहन उसको कभी न खोले उसके उपर मट्टी जम जाए और उसको इतने उचे मचान पर रखा जाए कि उसको कभी हाथ न जाए क्योंके वो एक मुकदस किताब है उसको चूना ही नहीं है नहीं कुरान आया आपकी रोज मर्रा की जिन्दगी के लिए मुझे इमाम जैनुलाब्दीन अल्यासलाम का फर्मान याद आता है इमाम फर्माता है कि पूरी दुनिया में कोई नहो इनसान को वहिशत होगी नहीं होगी कोई नहीं रहे अगर अगर गुरान साथ है तो वाल्लाह मुझे वहिशत नहोगी सब्हाना है गुरान वो ऐसा दोस्त है उसके साथ जिन्दगी गुजारे उसको अपना आइन बनाए उससे मानूस हो क्योंके वो आलम वर्जख में और आलम आखरत में एक मुझसम दूरानी सूरत में आपके साथ आएगा जिसने गुरान के साथ अनस किया जिसने गुरान के साथ महबत की दिल लगाया तो वो उसके साथ उस उन तनहाईयों में उसका मुने सो गमखार होगा उसके अंदर से आपको मिलता है केरेक्टर बिल्डिंग उसके जरीए से आप तबलीग कर सकते हैं अपने किरदार के साथ तमाम चीज़ों के साथ तो बड़ी भारी जिम्मेदारी जो हम पर आयत होती है बिल्कुल उस तरहां जैसे के पानी अपनी माहियत रखता है एक जैसा पानी है मुक्तलिफ दरखतों में डाले मुक्तलिफ खुश्बुएं महां से उससे मौत्तर होंगी पानी तो एक साथ एक और को चामिल के रहते हैं हलो असलाम अलेकुम वालेकम असलाम मेरी बहन आप बुरा तरह नहीं मनाएगी अगर मैं आदा मिट बात का लो जी जी बताएए अली भाई ने अभी ऐसा प्यारा लफ़ गोला है यकीन जानिये मेरा दिल बाग बाग हो गया कि कुरान को अपना दोस बनाओ अल्ला हुआ अक्बर ये तारीख में लिखा जाना चाहिए जुम्ला कि कुरान के पास जब जी इसको दोस बना लेंगे यकीन जानिये ये आपकी रहनमाई करेगा लेकिन जो लोग इससे ड्राते है वो अन लोगों को आई सुन लेना चाहिए अल्ला हुआ जानिये जानिये आपके दुख तकलीफ आपकी रहनमाई आपकी बात सुनता है आपसे बात करता है मौला काइनात ने भी यह कहा था ना कि जब मुझे मैं कुरान के पास जड़ा जाता हूँ तो जब इसको दोस मना लेंगे ना पिल्ला के मुश्किला आता हुजाएगी थेंकी वारी मुझे भाई मुझे ठाइम जड़ेने का जब दोस्वाइबangel है स्वेवाइब कर दोस्वाइब एक और कॉल कोई है यह चलता है अरव असलाम अले कुम असलाम अले कुम कि अपिक रफ भारत पर रफ सुल्ट मेरा जिल चाहां कि जो में भी रिखेंद छिन आती कि वो मैं सुना दूं आपको जी जी बदाए कि यह जो जी था ने सना दू एजाद तरु जी जी बिर्श्मिल्ट इस्थी बिस्मिल्ह रहि Wherever अनके आने से दो आने में बहार आई है, खुश्बू हर संथ है, रंगे चमन आ रहाई है, गुल खिलाएं है जो मिधद के कलम ने मेरे, उनके खुश्बू मेरी नातों में उतर आई है, क्या बिसाथ अपनी जो तौसीफ मुहम्मद हो बया, उनकी तौसीफ तो अल्दा ने फरमाई है, दिल पर मेरे हैं लिखे सर वरे दी के सबनाम, याद से उनके मेरे दिल को शना साई है, आपके नाम पर तखलीख हुआ है आदम, बजल कौनायन में सिर्फ आपकी इराना आई है, मेरे आखों मेरे दरख शाह की उतर आई है, उनसे वाबस्ता है ये दिल तो मुनवर इसमें, इसक आखा की जिया इसमें उतर आई है, सुछाना थैराना जाखों में याद रखे, बहुत शुक्रिया आपका जजा करिया, जजा कर लों मुनवर इसमें पर गोर किया जाए, और देखा जाए कि ऐसा क्यों होता है, बिल्कुल इल्म का राप्ता सलसला बिल्कुल ऐसा ही है इल्म हरे के जर्फ पर मुखतलिफ असर करता है मौला अमीरल मौमिन असलाम फर्माई बिल्कुल उसका जवाब दे रहा हूँ जो लोग कहते हैं कि या इनिडी यूनिवस्टी के पढ़ेवे लोग और फ़लाँ पढ़ेवे लोग यतने पढ़े लिखे लोग इंजिनियर्स क्यों अल्काइबा में चले गए क्यों टैलिस्ट हो गए क्या यह आलिम नहीं थे उसका जवाब दे दिये जाए कि अबिल मौमेन अजिए अज़ी अज़ादे के अज़ाद का शाद है दुरूदीर्थ सर्लाम हुआब की जातिक ग्रामी पर आप फरमाते हैं कि इल्म शरीफ के शराफत में जाफा करता है और कमीदे के पमीदे पंद में जाफा करते था है उसको वो मजीद और बढ़ावा देता है तो पानी बिलकुल वही वर्क कर रहा होता है अगर काटे वाले दरख में डालेंगे तो काटे निकलेंगे खुश्बूदार दरखतों में डालेंगे तो खुश्बू भी देंगे मुखिली मुखिली खुश्बो देंगे जिस द्रच की जैसी खुश्बोगी वो लगी ते rebell declare अिल्म का भी वह है इल्म को जो स्ट्टुडेंट्स कंसीव करते हैं उसनों से जो राप्तार रखते हैं वो सबको उन्के जिल्मि इस्तिदाद के मताबिक उनकी खांदानी जेनिटिकली जो सलहीयते हैं उसके मताबग उन मेंसे मुख्तलिफ असरात जाहिर होते हैं तो उनको चाहिए कि मुहम्मद आले मुहम्मद और गुरान के साथ कभी ना चोड़ें जो कि रसूल लागे हदीस हैं एक और कॉलर को शामिल करते हैं अलो अलेकूम वालेकुम सुलाम बैन मैं एक मिन्ट के लिए आधर हूँ मुष्वाई आप भी बात कर रहे थे कि एंजीनियर क्यों बान गए दैचकर्द और पड़े लिए क्यों दैचकर्द बान दे हैं मुष्वाई मैं आप से एक सौल करना चाहता हूँ मैं आप से ये पूछना चाहता हूँ मुझे ये बताएं कि मौला काईनात का एक बहुत खुबसूरत फर्मान है कि असल हमेशा असल सी तरफ जाता है जी वही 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 उसी टाइप कर मैंने कि फर्मान सुना है कि इल्म शरीफ की शराफत में अदाफा करता है और कमीन के कमीने पन में इसके बाद ही मैंने जाए वह बात का आगास किया था तो बात नख्वी साब ने बिल्कुल वही कई कि मुक्तलिफ जहेतों से अमिरल मौम्दीन अज़त अलिफ अबिटालीब अल्यमस्लाम ने मुक्तलिफ वक्तों में मुक्तलिफ गुरूं के सामने आप कलाम आइमा को देखे ना तो उसके अंदर आपको वाज़े चीजे नज़र आएंगी कि जस तरह के लोग वह करते थे उनको देख कर कि इनकी सलहियत कितनी है इमाम वैसे कलाम क्या करते है अगर गाउंद इहाद के लोग करिये के आएंगे तो उनके लेविल पर आकर उनको खुदा समझाए जाता है अगर इंटरलेक्शल्स लोग बैठे हैं तो उनके सामने सल्वान फार्सी के सामने खुल के बात होगी जना मिखदाद के सामने खुल के बात होगी मिसाम अतमार के सामने खुल के बात होगी मगर अगर बिचारे जमीदार टाइप के और मजदूर टाइप के लोग बैठे हैं जैसे मज़िद कोफा में अक्सर लोग आया करते हैं एक खड़ो के पूछ रहा है कि मेरे सर पे बाल कितमें तो उस हिसाब से उनके सामने उस तरह की बात होगी कि उनको भी एजुकेट किया जाएं खुदा की मखलूख हैं तो यहीं चीज़ हैं जो कि एक इनसान सीखता है कि किस तरह से तब्लिग करना है किस तरह टॉलरेट करना है और उस हदीश पर ले आके हम अपने इस गुफ्तगों को खतम करेंगे जो कि नभी करीम स्लोलाह लिए किसोटी दे दी थी मगर उनफरस्टिनेटली जो कि उसको भी तब्दिल किया गया और उसके ओपर मुसल्मान बरकरार ना रह सके कि कुरान और मेरी इतरत मेरी एहल बैत जो है कभी जुदा नहीं होंगे खाउज एक उसर तक मुस्तग जरूर पहुशेंगे तो हमने कुरान और एले वैद के तमस्क इक्तियार करना इसको नहीं चोड़ना क्यूंके कुरान है पूरे कोट्स हैं कोट्स हैं वो आयाते हैं वो कोट्स हैं हम उनका तर्जमा तो कर सकते हैं उनको खोल नहीं सकते हम इरे मौमनीन फरमाते हैं गहराई है अमतिक इसमें इतनी गहराई है कि उसको कौन जानता है? शायर के शेयर को शायर जानता है? कि उसने किस मिजाज में किस वज़ा से कब कहा था? तर्जमे तो बाद में लों करते रहे हैं उसके. आल मुहम्मद, नभी करीम ﷺ जिनके कल्ब अधर पर नाजिल हुआ. उन्होंने बराए रास तालीम किया. मुहम्मद वाले मुहम्मद को जना, फात्म जहरा सलाम अलाला को, जराम अमिर मौमिन असलाम को, अपने जबान मुवारा के जरीए. ये सीने जानते हैं, कि किस आयत के क्या माने हैं, हमने इनको नहीं छोड़ना है. बरना हम हाफिज बने घूमते रहेंगे, समझ में नहीं आएगा. पिर खेल में आखरी कॉल बुलें, मुक्तसर सी. में रहा के मारा जो टाइम है. चलिए मुक्तसर सी कॉल ले लेते हैं. इसलाम लेकॉम. बिलकुल एक मिनट मुश्किल से खोशाम दिद कहते हैं. बहुत बहुत शुक्री है आपका. बहुत भी खुश्टर प्रगामे में सिर्फ यह कहने चाहूंगे. इन जो है, बगए मारा पास के देखार है. आप एज़ी कर लेंगे, यह कोई प्यार से भास कर लेंगे, आपको उसमें मारा पास भी लेंगे. तो उसका कोई मकसद नहीं है, क्योब वो निस्ञानियन के लिए तो इतना कारमाद नहीं होता. लेकिन आप अपने लिए यकिन हैं इसमार कर सकते हैं. अब एक और माद में कहूंगा, कि इस्राइल में सबसे ज़्यादा तालीम याफ्टा लोगें, और अभी में एक तक्रीवी सुझादा किसी की, तो उन्होंने बताए कि 500 वहां पे प्यास्टी होते हैं हर साल. अब अन्दाज में लगाई ये साइब अग्रेट पेस की, जहां से जिस मुल्स पे लिख लेगें, वो कितना वहां तालीम याफ्टा होंगें, लेकिन क्या वो इल्म दूस्तों को, दूस्तों की मदद करने में काम्याब हो रहा है, और एक और आखरीबात से, जितना भी फल होता है, उतने ही छुकता है, और आलिम जितना अपने इल्म पर अमर करता है, उस नहीं मतवाद होता है, जजजा कर लाओ, बहुत भी खुस्तरत बाती है, इमाम मुहम्मद बाकर असलाम में, वो फर्माते हैं कोई बंदा उस वक्त आलिम नहीं हो सकता, जब तक अपने बलं तरीम बलं तर से हसद रखके और कम तर को हकीर समदें, आपर जो बलं तर जो हसद रखके और उसको कम तर समदें, तो इस महासी करना है, तो वो महासी किसाना का हासी किया जाए, बहुत जजा कर लाओ, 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 जजा क करना है हमें खुद ऐसा मिसाल बनी है पहले सबस्पने बच्चों के लिए ताके वो बाहर निकल कर फिर उस मौशरे में जो है वो तब्लीग कर सके और एक सही मुसल्मान का करदार जो है वो अदा कर सके तो हम सब अपने अपनी जगा पर जो है वो अपने आपको प्रैक्टिक अलाही वबरकातों